जय हिंद दोस्तों, स्वागत है अपने इस YouTube channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम नागरिकशास्त्र यानी पॉलिटिकल साइंस कक्षा 12 के विद्यार्थियों के लिए ये पहला पार्ट का ये लॉन्ग क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, जो परीक्षा दृष्टि से वेरी इंपॉर्टेंस है। तो आइए देखते हैं लॉन्ग क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि शीत युद्ध का अर्थ है, परिभाषा और लक्षण लिखिए। ऐसे क्वेश्चन आएगा कि शीत युद्ध का अर्थ लिखिए या परिभाषा और लक्षण लिखिए, अथवा अथवा करके देखिए बच्चों, चाहे इसको चाहे इसको, अथवा शीत युद्ध से क्या आशय है, शीतयुद्ध की प्रकृति का प्रकाश डालिए। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे बच्चों कि शीत युद्ध किसे कहते हैं। देखो, जिसमें युद्ध नहीं होता लेकिन युद्ध जैसी स्थिति बनी रहती है बच्चों। युद्ध तो नहीं होता लेकिन युद्ध जैसी स्थिति बनी रहती है। देखो, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था? 1945 में। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दो गुटों का जो है शुरुआत हुई, एक तरफ था अमेरिका, एक तरफ था सोवियत संघ। तो आइए देखते हैं, उत्तर देखेंगे हम लोग। द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात विश्व में दो महाशक्तियों का उदय हुआ। इन दो महाशक्तियों अर्थात बच्चों अभी हमने बताया संयुक्त राज्य अमेरिका तथा सोवियत संघ। सोवियत संघ को हम लोग रूस के नाम से भी जानते हैं। अर्थात संयुक्त राज्य अमेरिका तथा सोवियत संघ में कुछ मतभेद बने रहे। इन मतभेदों के पीछे तनाव, कटुता, मनोवैमनस्य आदि प्रवृत्तियां परिलक्षित होती थी। शनैः शनैः, शनैः मतलब जब जब, जब जब दोनों महाशक्तियों के मध्य राजनीतिक प्रचार का युद्ध छिड़ गया, मध्य राजनीतिक प्रचार का युद्ध छिड़ गया, दोनों एक दूसरे का विरोध, आलोचना तथा विचारधारा का प्रचार करने में संलग्न हो गए, संलग्न हो गए। सोवियत संघ, सोवियत संघ तथा अमेरिका को इसी, सोवियत संघ तथा अमेरिका को इसी कट, कटुतापूर्ण नीति के परिणाम स्वरूप अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में दो गुटों का उदय हुआ। यह गुट एक दूसरे के विरुद्ध अपनी स्थिति को सुदृढ़ करने लगे, यानी मजबूत करने लगे। दोनों एक दूसरे को राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक तथा सैनिक मोर्चे पर पराजित करने की क्रियाएं करने लगे। वही दो गुट बच्चे, अमेरिका और सोवियत संघ, क्रियाएं करने लगे। अतः संपूर्ण विश्व में भय, तनाव तथा अविश्वास का वातावरण व्याप्त हो गया। विद्वानों ने इसी को शीत युद्ध का नाम दिया। शीत युद्ध का अर्थ एवं परिभाषा अब हम लोग देखेंगे कि शीत युद्ध का अर्थ क्या है और इसका जो है परिभाषा देखेंगे बच्चों हम लोग। शीत युद्ध का अर्थ है एवं जो है परिभाषा।
देखो, शीत युद्ध एक ऐसी दशा थी जिसमें युद्ध तो किसी भी क्षेत्र में नहीं था। अभी हमने बताया ना, युद्ध नहीं होता लेकिन युद्ध जैसी स्थिति बनी रहती है। शीत युद्ध एक ऐसी दशा थी जिसमें युद्ध तो किसी भी क्षेत्र में नहीं था, किंतु हर समय युद्ध की, युद्ध जैसी स्थिति बनी रहती थी। युद्ध सोवियत संघ तथा अमेरिका के पारस्परिक संबंधों की एक ऐसी शोचनीय दशा थी जिसमें दोनों एक दूसरे के विरुद्ध शत्रुता का विचार रखते थे। वे शत्रु युद्ध न लड़कर मनोवैज्ञानिक युद्ध से एक दूसरे को निरंतर नीचा दिखाने का प्रयत्न करते थे। इस युद्ध के लिए रणक्षेत्र के स्थान पर मानव मस्तिष्क का प्रयोग किया गया। यह वैचारिक युद्ध था। इसमें एक पक्ष दूसरे पक्ष को राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक आदि दृष्टि से नीचा दिखाने के लिए प्रयत्न करता था। अब हम लोग देखेंगे शीत युद्ध के लक्षण। शीत युद्ध के लक्षण क्या है बच्चों? देखो, शीत युद्ध के प्रमुख लक्षण निम्नलिखित हैं। हम लोग हेडिंग डाल लेंगे कि शीत युद्ध के प्रमुख लक्षण निम्नलिखित हैं। नंबर एक लिखेंगे, शीत युद्ध ऐसा संघर्ष था जो सोवियत संघ तथा अमेरिका जैसी बड़ी शक्तियों के मध्य था। नंबर दो, शीत युद्ध प्रचार के माध्यम से तथा वाक युद्ध के रूप में विश्व राजनीति में व्याप्त हो गया था। नंबर तीन, शीत युद्ध का प्रभावशाली लक्षण था कि इसमें दोनों महाशक्तियों प्रचार, गुप्तचरी, सैनिक हस्तक्षेप, सैनिक संधियां तथा विभिन्न प्रकार के संगठनों का निर्माण करती थी। ऐसा करके वे अपनी शक्तियों अपनी शक्तियों को सुदृढ़ कर रही थी। नंबर चार देखेंगे हम लोग, दोनों दोनों शक्तियों ने विश्व में तनावपूर्ण स्थिति उत्पन्न कर दी थी, जिसके कारण युद्ध जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई थी, जिससे युद्ध का, शीत युद्ध का नाम दिया गया। पांच देखेंगे हम लोग, यह युद्ध मस्तिष्क के लड़ा जाने वाला विचारों का युद्ध था, अतः इससे सभी देश भयभीत रहते थे तथा वह यह वास्तविक युद्ध से भी अधिक भयानक था। अब अब हम लोग देखेंगे शीत युद्ध की प्रकृति। हेडिंग डालेंगे सभी बच्चे, शीत युद्ध की प्रकृति क्या है। तो शीत युद्ध की प्रकृति के संबंध में निम्नलिखित तथ्यों का अध्ययन किया जा सकता है। कौन कौन, आइए देखते हैं। शीत युद्ध की प्रकृति में पहला नंबर है, शीत युद्ध की प्रकृति कूटनीतिक युद्ध के सदृश थी, क्योंकि इससे किसी भी समय युद्ध भड़क सकता था। नंबर दो, शीत युद्ध के काल में सोवियत संघ तथा अमेरिका दोनों बड़ों बड़े राष्ट्र परस्पर शांतिकालीन कूटनीतिक संबंधों की प्र, प्र, प्रमुखता दिए हुए थे। उनमें शत्रुता के भाव बार बार उभर रहे थे। नंबर तीन, दोनों राष्ट्र सशस्त्र युद्ध सशस्त्र युद्ध के लिए तैयार नहीं थे, परंतु अन्य प्रकार के कूटनीतिक उपायों द्वारा एक दूसरे को निर्बल बनाने में तथा अपने अपने सहयोगी देशों के साथ अपने अपने प्रभाव को बढ़ाने के लिए सैद्धांतिक विचारधाराओं तथा मान्यताओं पर पर अबाध गति से बल देते थे।
देखो और भी देखेंगे हम लोग। चौथा नंबर क्या है, यह वाक युद्ध था, यह वाक युद्ध था जिस, जिसके कारण अधिकांश राष्ट्र आशंकित रहते थे। नंबर पांचवा क्या है बच्चों, शीत युद्ध के संपूर्ण काल में तीसरे विश्व में व्यापक घातक मुठभेड़ होती रही। इनमें परोक्ष रूप से, परोक्ष माने अप्रत्यक्ष रूप से महाशक्तियों की प्रतिस्पर्धा स्पष्ट रूप से दिखाई देती थी। इस प्रकार शीत युद्ध को युद्ध की समाप्ति का रूप न कहकर दो महाशक्तियों को सीधे वाक युद्ध का जाल कहा जा सकता है। तो बच्चों यही था जो है शीत युद्ध का अर्थ एवं परिभाषा।